तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के दोस्तों आज के होने वाले फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। दोस्तों ये मैच शाम को सात बजे से स्टार्ट होगा और दोस्तों बता दूं इस वीडियो में मैं आपके साथ इस मैच से रिलेटेड टोटल 18 ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन शेयर करने वाला हूं। जी हां दोस्तों, टोटल 18 ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन और सभी कॉम्बिनेशन दोस्तों काफ़ी डिफरेंट है। और एक बात का दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो भी मैं ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन आपको इस वीडियो में बताऊँगा, टॉस के बाद उसमें कोई चेंज हो जाता है दोस्तों तो आप लोग टेंशन नहीं लेना, आप लोग बस दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना। कोई भी दोस्तों चेंजेज होगा मैं फिर से सभी कॉम्बिनेशन को अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक ना। और एक और चीज़ दोस्तों बता दूं, ये जो दोस्तों अठारह कॉम्बिनेशन मैं शेयर करने वाला हूँ, देखो दोस्तों सभी कॉम्बिनेशन को समझाने में थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं मैं मैच डिटेल भी आपको प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि दोस्तों मैच डिटेल जो भी कहो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। यदि आप दोस्तों स्मॉल लीग ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो खुद से तो दोस्तों मैच डिटेल जाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अठारह ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन और प्लस दोस्तों मैच डिटेल, तो वीडियो थोड़ा सा लंबा तो दोस्तों जरूर होगा, लेकिन दोस्तों बता दूं ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा इस मैच में भी। और साथ ही साथ दोस्तों फ्यूचर में यदि आप ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन कैसे बनाओगे कोई भी दोस्तों मैच में, यदि दोस्तों आप टी टेन खेलते हो, यदि दोस्तों आप टी ट्वेंटी खेलते हो, यदि दोस्तों आप वनडे मैच खेलते हो, आप दोस्तों तीनों टूर्नामेंट में दोस्तों आप इस वीडियो को यूज़ कर सकते हो। इस तरह से दोस्तों आपको इस वीडियो में ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन जानने को मिलेगा। मैंने दोस्तों ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है आज के मैच में, तो वीडियो दोस्तों जरूर पूरा देखिएगा और दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों एक और बात बता दूँ, यदि दोस्तों आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के सबसे पहले दोस्तों हम लोग मैच डिटेल देख लेते हैं इस मैच से रिलेटेड, और फिर दोस्तों उसके बाद हम लोग 18 ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन समझेंगे। मैच डिटेल में दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं पिच के बारे में। तो दोस्तों पिच मोहाली का दोस्तों ये स्टेडियम रहेगा और यहाँ का दोस्तों पिच का बात करें तो स्टार्टिंग में दोस्तों छः ओवर फास्ट बॉलर को काफ़ी स्विंग मिलेगा, लेकिन दोस्तों बाद में यह पिच बैट्समैन को काफ़ी ज़्यादा फेवर करने वाला है। और एक और चीज़ दोस्तों बता दूँ, यहाँ पे स्पिनर को भी विकेट मिलते हैं, क्योंकि दोस्तों जो ग्राउंड का साइज है काफ़ी बड़ा ग्राउंड है, तो स्पिनर को भी दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलते हैं। और मेनली दोस्तों स्पिनर को सेकेंड इनिंग में ज़्यादा विकेट मिलते हैं, ठीक ना। तो आप जो कॉम्बिनेशन बनाओगे, जो भी टीम दोस्तों बॉलिंग करती है, फर्स्ट बॉलिंग करती है तो उसको थोड़ा सा कम फेवर करना, और जो टीम दोस्तों सेकेंड बॉलिंग करती है उसको ज़्यादा फेवर करना। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो लास्ट जो सात मैच हुए हैं दोस्तों आईपीएल के इस ग्राउंड पे, उसमें पांच मैच सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने विन किया। और रीजन क्या है दोस्तों, ड्यू फैक्टर। सेकेंड इनिंग में दोस्तों यहाँ पे हमेशा ही मैक्सिमम टाइम दोस्तों ड्यू आता है, और ड्यू आने के चलते दोस्तों बैट्समैन को काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाता है चेस डाउन करने में। तो आप जो भी कॉम्बिनेशन बनाओगे जो टीम सेकेंड बैटिंग करे उसको थोड़ा सा ज़्यादा फेवर करना और कोशिश करना जो भी टीम सेकेंड बैटिंग करे उसके स्पिनर को अपने टीम में रखना, और जो टीम दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग करा रही है उनके दोस्तों फास्ट बॉलर आपकी टीम में जरूर होने चाहिए, क्योंकि जैसा मैंने बोला दोस्तों स्विंग जरूर मिलेगा, ठीक ना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ था। आप स्मॉल लीग का भी कॉम्बिनेशन बना रहे हो तभी दोस्तों इस बात का ध्यान रखना, और ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना भी है। और अदरवाइज दोस्तों इस वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे आप दोस्तों कॉम्बिनेशन बना सकते हो फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम को लेके और सेकंड करने वाली टीम को लेके, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों लास्ट तीन मैच का इस ग्राउंड पे कैसा स्कोरिंग पैटर्न रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इंटरनेशनल मैच बता, बता देता हूं, उसके बाद दोस्तों नीचे मैं आपको आईपीएल मैच बता दूंगा। लास्ट तीन मैच में दोस्तों सबसे पहले साउथ अफ्रीका और इंडिया के मैच के बारे में बात कर ले तो साउथ अफ्रीका ने दोस्तों फर्स्ट बैटिंग करते हुए 149 रन स्कोर किए थे और इंडिया ने दोस्तों उसको ईजिली 151 रन चेस डाउन कर लिए थे। उस मैच में दोस्तों पाँच विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे और तीन विकेट दोस्तों स्पिनर को मिले थे। बात कर ले सेकेंड मैच का तो ऑस्ट्रेलिया ने दोस्तों फर्स्ट बैटिंग करते हुए 160 रन स्कोर किए थे और इंडिया ने दोस्तों फिर से चेस डाउन कर लिए थे 161 रन। उस मैच में दोस्तों आठ विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे और स्पिनर को दोस्तों दो विकेट मिले थे। बात कर ले दोस्तों लास्ट मैच के बारे में, उस मैच में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने 193 रन स्कोर किया था और दोस्तों पाकिस्तान ने 172 रन ही स्कोर कर पाई थी। इस मैच में दोस्तों देखो तो ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करते हुए विन की थी। रीजन क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप टारगेट देख सकते हो 193 रन, काफी दोस्तों हाई टारगेट था। लेकिन स्टिल दोस्तों एक बात का ध्यान दो तो यहाँ पाकिस्तान की टीम ने 170 प्लस स्कोर कर लिए थे, तो ऐसा नहीं है कि दोस्तों 150 से नीचे रहा था स्कोर। तो लास्ट तीन मैच में दोस्तों आप देख सकते हो सभी मैच में 150 प्लस स्कोर लगे और सभी मैच में दोस्तों मैक्सिमम जो विकेट है वो दोस्तों फास्ट बॉलर को मिल रहा है। आप यही मैच देख लो तो इसमें भी दोस्तों आठ विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे। तो जो दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था बस उस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। बात कर ले दोस्तों लास्ट तीन मैच आईपीएल का इस ग्राउंड पे कैसा रहा है, तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं चेन्नई और पंजाब के मैच के बारे में। दोस्तों इस मैच में चेन्नई ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 170 रन स्कोर किए थे और पंजाब ने दोस्तों उसको ईजिली 173 रन चेस डाउन कर लिए थे। उस मैच में दोस्तों पांच विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे और चार विकेट दोस्तों स्पिनर को मिले थे। नेक्स्ट मैच का दोस्तों बात करें तो इस मैच में पंजाब ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 183 रन स्कोर किए थे और केकेआर ने दोस्तों 185 करके चेस डाउन कर लिए थे। उस मैच में दोस्तों छह विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे, दो विकेट दोस्तों स्पिनर को मिले थे। उसके बाद वाले मैच का दोस्तों बात कर ले तो उस मैच में पंजाब ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 182 रन स्कोर किए थे और साथ ही साथ दोस्तों राजस्थान की टीम ने मात्र 170 रन स्कोर कर पाई थी। उस मैच में दोस्तों फास्ट बॉलर को नौ विकेट मिले थे और स्पिनर को दोस्तों चार विकेट मिले थे। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट मैच था जो दोस्तों आपको काफ़ी हेल्प करेगा कॉम्बिनेशन बनाने में। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड कैसा है दोस्तों अभी तक टी ट्वेंटी में। तो दोस्तों इंडिया ने अभी तक तेरह मैच जीते और साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया ने दोस्तों नौ मैच जीते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो टी ट्वेंटी में ऐसे भी दोस्तों इंडिया ज़्यादा फेवर है एज कंपेयर टू ऑस्ट्रेलिया। और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये मैच इंडिया में हो रहा है और इंडिया के दोस्तों मोहाली स्टेडियम में हो रहा है और इंडिया का दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड भी है। तो आप जो भी कॉम्बिनेशन बनाओगे, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको इंडिया को फेवर करना है, क्योंकि देख लो ऑस्ट्रेलिया की टीम भी काफ़ी स्ट्रांग है। लेकिन दोस्तों बता दूं ऑस्ट्रेलिया की टीम में दोस्तों तीन उनके बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं खेल रहे हैं चोट के चलते। डेविड वार्नर दोस्तों नहीं खेलेंगे इस मैच में, मिशेल स्टार्क दोस्तों नहीं खेल रहे हैं, मार्क स्टोनी दोस्तों इस मैच में नहीं खेल रहे। तो समझ सकते हो ऑस्ट्रेलिया के दोस्तों तीन मेन इंपॉर्टेंट बॉलर और दोस्तों बैट्समैन नहीं खेल रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच रहेगा दोस्तों। मुझे जहाँ तक लगता है इंडिया को थोड़ा सा आप ज़्यादा फेवर कर सकते हो इस मैच में, क्योंकि दोस्तों इंडिया की टीम में बुमराह वापसी कर रहे हैं, हर्षल पटेल दोस्तों वापसी कर रहे हैं, तो टीम दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। अब साथ ही साथ दोस्तों दोनों ही टीमों का दोस्तों हम लोग प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। फाइनल प्लेइंग इलेवन दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक ना। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में दोस्तों रोहित शर्मा आपको ओपनिंग में दिख रहे हैं, राहुल के साथ विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या एज ऑलराउंडर खेलेंगे दोस्तों, ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक देखो दोनों में से कोई एक ही खेलेंगे। और जहां तक मुझे लग रहा है दोस्तों इंडिया दिनेश कार्तिक को मौका देना चाहेगी। दीपक हुड्डा और अक्षर पटेल दोनों में से दोस्तों एक ही खेलेंगे और ज़्यादा चांस दोस्तों अक्षर पटेल का ही लेके रखना, क्योंकि क्योंकि देखो यदि दोस्तों ऋषभ पंत नहीं खेलेंगे तो दोस्तों इंडिया को लेफ्ट हैंडर चाहिए, तो अक्षर पटेल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों भुवनेश्वर कुमार, चहल, बुमराह और दोस्तों हर्षल पटेल आज के मैच में आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। बात कर ले दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम का क्या प्लेइंग इलेवन हो सकता है, तो दोस्तों ध्यान रखना ऑस्ट्रेलिया के कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं खेलेंगे इस मैच में। आपको ओपनिंग में दोस्तों इंग्लिश के साथ फिंच दिखेंगे, Smith, Maxwell, Matthew Wade, Tim David, Green और दोस्तों डेनियल सैम दोनों में से एक ही खेलेंगे। और मुझे जहां तक लगता है दोस्तों डेनियल सैम को खिलाना चाहिए ऑस्ट्रेलिया को, क्योंकि देखो ऑस्ट्रेलिया के पास कोई भी लेफ्ट आर्म बॉलर नहीं है और इंडिया के दोस्तों विकेट लेना है स्टार्टिंग विकेट, तो दोस्तों लेफ्ट आर्म बॉलर चाहिए, तो ऐसे लिए दोस्तों डेनियल सैम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो देखते हैं जो भी होगा फाइनल अपडेट मैं आपको बता दूंगा। फिर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से Pat Cummins, Adam Zampa, Hazlewood और केन रिचर्डसन दोस्तों डेथ बॉलर स्पेशलिस्ट है। ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का प्लेइंग इलेवन रहने वाला है आज। कोई भी चेंजेज होगा कोई टेंशन नहीं, टेलीग्राम पे चेक कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं अपने 18 ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों आप देख सकते हो टोटल 18 ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। और एक और चीज़ दोस्तों मैं कंफर्म कर देना चाहता हूं, जितना भी दोस्तों मैं आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा दोस्तों ऑलरेडी मैंने सभी कॉम्बिनेशन को ज्वाइन करके रखा है। आप देख सकते हो टोटल दोस्तों मैंने 18 कॉम्बिनेशन सबसे बड़ा वाला लीग में मैंने ज्वाइन करके रखा है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि कॉम्बिनेशन मैंने यूं ही कुछ भी बना लिया और मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ऑलरेडी दोस्तों मैंने सभी कॉम्बिनेशन को मैं खुद ज्वाइन करके रखा हूँ। बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों फर्स्ट कॉम्बिनेशन मैंने टोटली इंडिया को फेवर किया और एक बात का ध्यान रखना, यदि दोस्तों इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करती है तभी दोस्तों आपको ये कॉम्बिनेशन को यूज करना है। यदि दोस्तों इंडिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो आपको ये कॉम्बिनेशन उसी टाइम ड्रॉप कर देना है, ठीक ना। आप इस कॉम्बिनेशन में देखो तो मैंने क्या कैसे बनाया ये कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों इस वाले कॉम्बिनेशन में मैं चाह रहा हूँ इंडिया 10 विकेट से मैच विन करे सेकेंड बैटिंग करते हुए। तो यदि दोस्तों इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगी तो 10 विकेट से तो मैच विन होगा नहीं, that's why दोस्तों ये कॉम्बिनेशन को आपको ड्रॉप कर देना है। इस कॉम्बिनेशन में मैंने रोहित शर्मा को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन दोस्तों राहुल को किया है। रीजन क्या है दोस्तों, यदि इंडिया 10 विकेट से मैच विन करेगी तो मैक्सिमम जो दो दोस्तों जो स्कोर है वो रोहित शर्मा और राहुल ही करेंगे। और देखो मैंने यहाँ पे इंडिया के पांचों बॉलर्स को अपनी टीम में रखा है, हार्दिक पांड्या, भुवनेश्वर कुमार, चहल, हर्षल पटेल, बुमराह, जो दोस्तों कंप्लीट दो चार ओवर बॉलिंग करेंगे और दोस्तों विकेट लेंगे। और मैंने ऑस्ट्रेलिया के चार इंपॉर्टेंट बैट्समैन को रखा है जो दोस्तों अपना विकेट जल्दी नहीं देते हैं। जैसे आप देख लो विकेट कीपिंग सेक्शन से इंग्लिश को रखा है मैंने, स्मिथ को रखा है, टिम डेविड और मैक्सवेल को रखा है। तो ये कॉम्बिनेशन दोस्तों यदि इंडिया सेकेंड बैटिंग करती है तो आप इस कॉम्बिनेशन को डेफिनेटली ग्रैंड लीग में बना सकते हो, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। यदि दोस्तों इंडिया की टीम सच में दस विकेट से मैच विन करती है, और ऐसा दोस्तों होता भी है क्रिकेट में दस विकेट से मैच विन होता है, तो समझ लो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है। बात कर ले दोस्तों सेकेंड कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों इस कॉम्बिनेशन को आपको तब यूज करना है जब दोस्तों इंडिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है। यदि दोस्तों इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करे तो आपको ये वाला कॉम्बिनेशन ड्रॉप कर देना है, ठीक ना। आप इस कॉम्बिनेशन में देखो मैंने क्या किया है, कैप्टन मैंने राहुल को किया है, वाइस कैप्टन दोस्तों रोहित को किया है। मैंने दोस्तों यहाँ पे रोहित को कैप्टन नहीं किया है क्योंकि देखो यदि आप रोहित शर्मा का एवरेज देखोगे तो फर्स्ट बैटिंग करते हुए थोड़ा सा कम है, सेकेंड बैटिंग करते हुए काफ़ी ज़्यादा है। वहीं दोस्तों राहुल का बात करें तो दोस्तों राहुल का फर्स्ट बैटिंग करते हुए काफ़ी अच्छा एवरेज है और सेकेंड बैटिंग करते हुए थोड़ा सा डाउन है एवरेज। That's why दोस्तों इस वाले मैच में मैंने राहुल को कैप्टन किया और वाइस कैप्टन दोस्तों रोहित को किया। और इस टीम में दोस्तों मैंने कोहली को भी रखा है क्योंकि देखो इंडिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है तो ऐसा तो नहीं है कि दोस्तों इंडिया बीस ओवर तक एक भी विकेट नहीं गिरे, एक विकेट दोस्तों गिर सकता है, दो विकेट भी गिर सकता है। तो ऐसे में दोस्तों कोहली आपके लिए फर्स्ट राउंड आ जाएंगे और दोस्तों फिनिशिंग करने के लिए दोस्तों हार्दिक पांड्या भी आ सकते हैं। तो ये वाला कॉम्बिनेशन दोस्तों यदि इंडिया फर्स्ट बैटिंग करे तो काफ़ी अच्छा आपके लिए हो सकता है क्योंकि इस कॉम्बिनेशन में दोस्तों मैंने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एक ही बॉलर को रखा है दोस्तों, मैक्सवेल को रखा है, जो दोस्तों बॉलिंग कराएंगे आज के मैच में। और दोस्तों रोहित शर्मा को आईपीएल में काफ़ी बार आउट भी कर चुके हैं और दोस्तों आउट फिर से कर सकते हैं। तो ऐसा आप डिफरेंट जाना चाहते हो तो आप दोस्तों एक और चीज़ कर सकते हो, आप यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के कोई मेन बॉलर को अपनी टीम में रख सकते हो। जैसे जंपा को रखना चाहते हो दोस्तों तो आप मैक्सवेल की जगह जंपा को भी रख सकते हो, लेकिन दोस्तों मैंने मैक्सवेल को इसलिए रखा है ये आपको बैटिंग से भी स्कोर करके देंगे। और ऑलरेडी दोस्तों मैंने इंडिया के इंपॉर्टेंट बॉलर्स को अपनी टीम में रख चुका हूँ जो दोस्तों आपको मेनली बॉलिंग से विकेट लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक डिफरेंट चीज़ जानने को मिलेगा, मैंने दोस्तों भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप किया है और दोस्तों फिंच को अपनी टीम में रखा है क्योंकि दोस्तों फिंच और भुवनेश्वर कुमार का जो मैचअप है बहुत ही घटिया मैचअप है। फिंच दोस्तों मैक्सिमम टाइम भुवनेश्वर के बॉल पे आउट हो जाते हैं, तो यदि दोस्तों आप भुवनेश्वर को टीम में रख रहे हो तो आप कोशिश करना फिंच को हटा देने का, और फिंच को रख रहे हो दोस्तों तो आप कोशिश करना भुवनेश्वर को टीम से ड्रॉप कर सकते हो, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन थर्ड कॉम्बिनेशन के बारे में, तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन मैंने ऑस्ट्रेलिया को फेवर किया है। यदि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम सेकेंड बैटिंग करती है और दोस्तों बाई चांस ऑस्ट्रेलिया की टीम दस विकेट से मैच विन करती है, जो मैं नहीं चाह रहा हूं, लेकिन दोस्तों यदि करती है तो फैंटेसी में दोस्तों आपको ये चीज़ सोचना पड़ता है। तो आप कैसे टीम बना सकते हो, तो दोस्तों सिंपल सा है, फिंच ओपनिंग करने आएंगे, फिंच को कैप्टन बना दो, और दोस्तों जे इंग्लिश ओपनिंग करने आएंगे फिंच के साथ इन्हें बीसी कर दो। यदि दोस्तों मैथ्यू वेड ओपनिंग करने आते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे चेंज कर लेना, इंग्लिश के दोस्तों मैथ्यू वेड को अपने टीम में रख लेना। और ऐसे भी दोस्तों टेंशन मत लो, मेरा जो फाइनल कॉम्बिनेशन आएगा उसके साथ आप चले जाना, वहाँ पे दोस्तों मैं ऑलरेडी आपको चेंज करके ही प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक ना। और इस कॉम्बिनेशन में देखो तो मैंने ऑस्ट्रेलिया के पांचों इंपॉर्टेंट बॉलर्स को रखा है जो दोस्तों मेनली फोर ओवर बॉलिंग कराएंगे। मैंने दोस्तों डेनियल सैम को रखा है जो दोस्तों स्टार्टिंग में पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। हैजलवुड दोस्तों पावर प्ले डेथ ओवर दोनों में बॉलिंग कराएंगे। पैट कमिंस, के रिचर्डसन और जंपा, पांचों दोस्तों इंपॉर्टेंट बॉलर है जो दोस्तों आपको विकेट लेगा और दोस्तों हम लोग को पॉइंट देंगे। और मैंने इंडिया के चार इंपॉर्टेंट बल्लेबाज रखा है, रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव और हार्दिक पांड्या। यहाँ पे दोस्तों आप एक चेंज कर सकते हो, आप यहाँ पे दोस्तों रोहित की जगह राहुल को भी अपने टीम में रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। ये कॉम्बिनेशन का दोस्तों ध्यान रखना है, यदि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम सेकेंड बैटिंग करती है तभी आपको यूज करना है, ठीक ना, अदरवाइज दोस्तों आप ड्रॉप करके चल सकते हो। जो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है दोस्तों इसमें मैंने थोड़ा सा डिफरेंट किया है। ये कॉम्बिनेशन को दोस्तों आपको तब यूज करना है जब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है। तो फर्स्ट बैटिंग करेगी तो कैसे आप कॉम्बिनेशन बनाओगे, तो दोस्तों ऐसे आपको ओपनर को तो टीम में रखना ही है और साथ ही साथ दोस्तों पावर हीटर जो दोस्तों आपको डेथ में फिनिशर के रूप में आएंगे तो दोस्तों वैसे बैट्समैन को अपने टीम में रखना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने टीम डेविड को अपने टीम में रखा है। यहाँ पे दोस्तों आप एक चेंज कर सकते हो, आप पैट कमिंस की जगह दोस्तों आप यहाँ पे मैक्सवेल को भी अपने टीम में रख सकते हो। लेकिन मैं चाह रहा हूँ दोस्तों ज़्यादा विकेट ना गिरे, एक से दो ही विकेट गिरे और वो भी दोस्तों हार्दिक पांड्या विकेट ले ले जो दोस्तों ले सकते हैं, तो हम लोग का कॉम्बिनेशन बहुत ही परफेक्ट जाएगा। कैप्टन मैंने फिंच को किया है, वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने जे इंग्लिश को किया है, क्योंकि फिंच का दोस्तों बैटिंग फर्स्ट करते हुए काफ़ी ही सॉलिड रिकॉर्ड है, ठीक ना। और इंग्लिश दोस्तों आपको कैश से भी पॉइंट दे सकते हैं तो आप इन्हें बीसी कर सकते हो। फिनिशर के रूप में दोस्तों मैंने टीम डेविड को रखा है दोस्तों, क्योंकि देखो फर्स्ट बैटिंग कर रही है कोई टीम कोई टीम तो दोस्तों उनके फिनिशर को आप, आपके टीम में रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे दोस्तों मैंने ऊपर आपको कॉम्बिनेशन बताया इंडिया वाला, उसमें दोस्तों इंडिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है तो दोस्तों मैंने फिनिशर के रूप में कोहली को रखा था और हार्दिक पांड्या को रखा था। उसी तरह दोस्तों आप यहाँ पे टीम डेविड को भी रख सकते हो और नहीं तो दोस्तों मैक्सवेल को भी रख सकते हो इस कॉम्बिनेशन में। और साथ ही साथ इस कॉम्बिनेशन में देखो तो दोस्तों मैंने ऑस्ट्रेलिया के चार इंपॉर्टेंट बॉलर्स अपने टीम में रखा है, आप देख सकते हो हैजलवुड, पैट कमिंस, के रिचर्डसन और जंपा, जो दोस्तों सभी चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों हम लोग को विकेट प्रोवाइड करेंगे। और इंडिया के दोस्तों जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन और जो दोस्तों इंपॉर्टेंट बॉलर्स है उन्हीं को मैंने अपने टीम में रखा है, कोहली, सूर्यकुमार यादव, राहुल और दोस्तों हार्दिक पांड्या, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन को दोस्तों ध्यान रखिएगा, यदि ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो आप ये कॉम्बिनेशन को यूज कर सकते हो, ठीक ना। तो दोस्तों स्टार्टिंग के जो दोस्तों मैंने चार कॉम्बिनेशन बताया उसमें से दोस्तों आप इजीली दो कॉम्बिनेशन को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि देखो कोई एक ही टीम दोस्तों फर्स्ट बैटिंग करेगी या दोस्तों सेकंड बैटिंग करेगी, तो ऐसे में दोस्तों आप इजीली यहाँ पे दो कॉम्बिनेशन को ड्रॉप कर सकते हो, ठीक ना। बात कर लिए दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है फिफ्थ नंबर कॉम्बिनेशन, दोस्तों इसमें मैंने इंडिया को फेवर किया है। यदि दोस्तों इंडिया की टीम फर्स्ट वन कॉम्बिनेशन के साथ विन करती है, that mean दोस्तों यदि इंडिया की टीम नौ विकेट से मैच विन करती है तो कैसे आप दोस्तों कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो दोस्तों इस कॉम्बिनेशन में देखो तो मैंने राहुल को ड्रॉप किया है, दोस्तों मैंने राहुल को ड्रॉप किया है तो दोस्तों मैंने रोहित को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन दोस्तों कोहली को किया है, क्योंकि मुझे ये कॉम्बिनेशन ऐसा बनाना है जिसमें दोस्तों इंडिया नौ विकेट से मैच विन कर रही है। तो ऐसे में दोस्तों कैप्टन आपको जो ओपनर है उन्हें करना है और वाइस कैप्टन दोस्तों जो भी फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आए। और दोस्तों यहाँ देखो मैं राहुल का क्या चाह रहा हूँ, राहुल का विकेट दोस्तों हैजलवुड ले ले। हैजलवुड दोस्तों नहीं भी लेते तो दोस्तों मैक्सवेल ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों राहुल और मैक्सवेल का मैचअप दोस्तों बहुत ही सुपर था आईपीएल में। मैक्सवेल ने दोस्तों राहुल को अभी तक आईपीएल में चार बार पावर प्ले में आउट कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों चार बार। तो राहुल का मैचअप दोस्तों मैक्सवेल के सामने काफ़ी अच्छा रहेगा। और यहाँ पे दोस्तों यदि आप एक्सचेंज करना चाहते हो तो हैजलवुड को दोस्तों ड्रॉप करके यहाँ पे दोस्तों आप ऑस्ट्रेलिया के किसी भी बैट्समैन को अपनी टीम में आप रख सकते हो। टीम देख लो तो दोस्तों मैंने मैथ्यू वेड को रखा है, क्योंकि दोस्तों मैं चाह रहा हूँ पावर प्ले में दोस्तों भुवनेश्वर और दोस्तों जसप्रीत बुमराह विकेट ले, और विकेट लेंगे तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के जो भी ओपनर बैट्समैन होंगे उनका लेंगे। जॉश इंग्लिस और फिंच को दोस्तों मैंने इस कॉम्बिनेशन से ड्रॉप कर दिया है, ठीक ना। और टीम देख लो दोस्तों तो मैंने ज़्यादा चेंजेस तो नहीं किया है, बस दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया के इंपॉर्टेंट बल्लेबाज दोस्तों जैसे स्मिथ, मैक्सवेल जो दोस्तों अपना विकेट जल्दी नहीं देते वैसे बल्लेबाज को अपनी टीम में रखा है, ठीक ना। और ध्यान रखिएगा ये भी कॉम्बिनेशन को दोस्तों यदि इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करती है तभी यूज करना है, क्योंकि देखो नौ विकेट से मैच विन कब करेगी कोई भी टीम, सेकेंड बैटिंग करेगी तभी। तो that's mean दोस्तों ये टीम को भी आपको जब इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करे तभी यूज करना है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन दोस्तों देखो तो इस कॉम्बिनेशन में मैंने थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई किया है। क्या डिफरेंट है दोस्तों, टीम टोटल आपको सेम मिलेगा, बस दोस्तों यहाँ पे डिफरेंट ये है कि मैंने दोस्तों इस टीम में राहुल को रखा है in place of Rohit Sharma. यदि बाई चांस दोस्तों रोहित शर्मा हैजलवुड के गेंद पर आउट हो जाते हैं पावर प्ले में तो राहुल दोस्तों आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ये भी कॉम्बिनेशन दोस्तों फर्स्ट वन कॉम्बिनेशन है, इसमें भी दोस्तों इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करे तभी यूज करना है, और इंडिया की टीम दोस्तों इस वाले कॉम्बिनेशन में नौ विकेट से मैच विन कर रही है। तो यदि दोस्तों आप राहुल के साथ जाना चाहते हो तो ये कॉम्बिनेशन के साथ जाना, यदि दोस्तों आप रोहित शर्मा के साथ जाना चाहते हो तो दोस्तों आप ऊपर वाला कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन मैंने थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई किया है। इसमें मैंने क्या किया है कि इंडिया के दोनों ओपनर को ड्रॉप कर दिया है, लेकिन तब भी दोस्तों इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग कर रही है, ये बात का ध्यान रखिएगा, ठीक ना। इस कॉम्बिनेशन में दोस्तों मैंने इंडिया के दोनों ओपनर को ड्रॉप जरूर किया है, लेकिन दोस्तों इंडिया इस वाले कॉम्बिनेशन में भी मैच विन कर रही है। टोटल दोस्तों इंडिया इस वाले कॉम्बिनेशन में सात से आठ विकेट से मैच विन कर रही है। तो कैसे आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो, तो दोस्तों ऐसे में आपको सूर्य कुमार यादव को कैप्टन कर सकते हो, वाइस कैप्टन दोस्तों आप ये कोहली को कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों कोहली को कैप्टन करके बीसी आप सूर्य कुमार यादव को भी कर सकते हो। मैंने सूर्य को कैप्टन क्यों किया है, क्योंकि देखो यदि दोस्तों कोहली और सूर्य कुमार यादव दोस्तों आपको एक साथ खेलते हुए दिखेंगे तो आपको भी मालूम है सूर्य कुमार यादव दोस्तों ज़्यादा स्कोर करेंगे यदि दोस्तों सूर्य कुमार यादव लास्ट तक खेलते हुए रह जाए, और कोहली दोस्तों आपको आराम से सिंगल डबल फोर सिक्स उतना ज़्यादा तो नहीं मारेंगे, लेकिन दोस्तों फिफ्टी प्लस स्कोर जरूर कर देंगे। तो ऐसे में दोस्तों कोहली बीसी के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान दो तो मैंने दोस्तों इंडिया के दोनों ओपनर को ड्रॉप किया है, तो दोस्तों मैं अपने टीम में जो ऑस्ट्रेलिया के पावर प्ले में बॉलिंग कर सकते हैं जैसे हैजलवुड, पैट कमिंस, उनको दोस्तों अपने टीम में रखा है। और पैट कमिंस के दोस्तों बारे में बता दूँ, ये दोस्तों आपको बैटिंग से भी स्कोर करके दे सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप थोड़ा सा डिफरेंट जाना चाहते हो तो दोस्तों आप पैट कमिंस की जगह यहाँ पे आप मैक्सवेल को ट्राई कर लेना, ऑलराउंडर सेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना।
इस कॉम्बिनेशन को भी दोस्तों ध्यान रखिएगा, इंडिया सेकंड बैटिंग करे तभी यूज करना। और देखो इंडिया फर्स्ट बैटिंग करे तब भी आप इसका यूज कर सकते हो, क्योंकि देखो यदि स्टार्टिंग में स्विंग मिलता है दोस्तों हैजलवुड और पैट कमिंस को, तो दोस्तों इंडिया की टीम फर्स्ट बैटिंग कर रही है और राहुल और रोहित जल्द से जल्द अपना विकेट दे देते हैं, तो दोस्तों कोहली और सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या दोस्तों आपके लिए मैच फिनिशर हो सकते हैं, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन को दोस्तों आप दोनों में यूज कर सकते हो। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों इसमें मैंने हार्दिक पांड्या और सूर्य कुमार यादव पे बनाया है। इस कॉम्बिनेशन में मैंने दोस्तों थोड़ा सा डिफरेंट किया है। इसमें मैंने क्या ट्राई किया है, इंडिया के दोस्तों टॉप थ्री स्टार्टिंग में आउट हो जाते हैं और दोस्तों ऐसा बहुत बार हुआ है कि इंडिया के दोस्तों टॉप थ्री स्टार्टिंग में ही अपना विकेट दे देते हैं, तो आप कैसे कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो दोस्तों यदि टॉप थ्री आउट होंगे तो उनके बाद वाले जितने भी आने वाले बैट्समैन होंगे दोस्तों आपको अपने टीम में रखना है। तो दोस्तों आप देखो इस वाले टीम में मैंने कार्तिक को रखा है, सूर्य कुमार यादव को दोस्तों मैंने बीसी करके रखा है, हार्दिक पांड्या को दोस्तों कैप्टन किया है, क्योंकि देखो बैटिंग से तो स्कोर करेंगे ही और साथ ही साथ दोस्तों कंप्लीट चार ओवर बॉलिंग भी तो कर रहे हैं, नहीं तो दोस्तों तीन ओवर बॉलिंग करेंगे। और अक्षर पटेल दोस्तों ऐसे में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऐसा कॉम्बिनेशन आप बना रहे हो जिसमें दोस्तों आप इंडिया के टॉप थ्री को ड्रॉप कर रहे हो, तो दोस्तों आप देखो अक्षर पटेल को टीम में जरूर रखना, काफ़ी दोस्तों आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं दोस्तों, ठीक ना। आज के ये बहुत बड़े ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकते हैं मेनली दोस्तों ग्रैंड लीग में। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों देखो तो इंडिया के टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करें तो ऑस्ट्रेलिया के जो भी पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे जैसे पैट कमिंस, हैजलवुड काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो ये दोनों आपके टीम में होने चाहिए क्योंकि टॉप ऑर्डर का विकेट कोई भी लेगा तो दोस्तों यही दोनों में से कोई लेंगे। स्टार्टिंग में स्विंग मिलेगा हैजलवुड को और पैट कमिंस को, तो मैं भी दोस्तों रोहित शर्मा इन स्विंग पे आउट हो सकते हैं, राहुल दोस्तों इन स्विंग पे आउट हो सकते हैं। कोहली का दोस्तों मेन प्रॉब्लम आउट स्विंग है, तो दोस्तों पैट कमिंस काफ़ी अच्छा आउट स्विंग डालते हैं, हैजलवुड भी दोस्तों काफ़ी अच्छा इन स्विंग आउट स्विंग दोनों डालते हैं। तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन को भी आप फेवर कर सकते हो यदि दोस्तों आप इंडिया को फेवर करके टीम बना रहे हो, ठीक ना। देखो इस कॉम्बिनेशन को मैंने थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई किया है क्योंकि देखो आप इंडिया को फेवर कर रहे हो, सबसे प्लस पॉइंट तो ये हो गया, और इस कॉम्बिनेशन में दोस्तों आप ऐसा भी कर रहे हो कि इंडिया के टॉप ऑर्डर को भी ड्रॉप कर दे रहे हो, तो सामने वाला ये जरूर कॉम्बिनेशन बनाएगा कि चलो एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं इंडिया को दोस्तों हराते हुए जिसमें टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करके बनाएंगे। लेकिन ये थोड़ा सा मैंने डिफरेंट ट्राई किया, इंडिया को इसमें आपको विन करवाना है, ठीक ना। आप दोस्तों थोड़ा डिफरेंट जाना चाहते हो, आप इंडिया को दोस्तों लॉस करा रहे हो इस वाले कॉम्बिनेशन में, तो कैप्टन दोस्तों आप चेंज कर देना, हार्दिक की जगह दोस्तों आप किसी भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी को अपने टीम में ऐड करके, मैक्सवेल को ऐड करके उन्हें आप कैप्टन कर देना, तब दोस्तों वो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया को फेवर करके टीम बन जाएगा। अब दोस्तों बात कर ले नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों यहाँ से स्टार्ट होता है। दो तीन कॉम्बिनेशन मैंने ऑस्ट्रेलिया को भी फेवर करके बनाया है। स्टार्टिंग है दोस्तों दो कॉम्बिनेशन जो मैंने आपको जीरो प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन और ओपनर प्लस फिनिशर वाला कॉम्बिनेशन ऑस्ट्रेलिया को फेवर करके बनाया था। अब दोस्तों आपको दो कॉम्बिनेशन और मिलेंगे जिसमें दोस्तों मैंने ऑस्ट्रेलिया को फेवर किया है। इस वाले कॉम्बिनेशन में आप ध्यान से देखो तो दोस्तों इस वाले कॉम्बिनेशन में मैं चाह रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया की टीम दोस्तों नौ विकेट से मैच विन करे, और नौ विकेट से दोस्तों मैच विन करना है तो दोस्तों डेफिनेटली उनके ओपनर को दोस्तों आप कैप्टन बनाओ और जो फर्स्ट राउंड आ रहा है उनको दोस्तों वाइस कैप्टन बनाओ। यहाँ पे दोस्तों आप फिंच को रख रहे हैं टीम टीम में तो दोस्तों आप फिंच को कैप्टन बना के रखना, ठीक ना। मैंने फिंच को ड्रॉप किया और दोस्तों यहाँ से देख लो तो मैंने भुवनेश्वर को टीम में रखा है, जो दोस्तों फिंच को आउट कर सकते हैं पावर प्ले में, और जो दोस्तों इन्होंने करके आया है लास्ट पाँच साल ही देख लो तो दोस्तों लास्ट पाँच साल में फिंच को इन्होंने सात बार आउट कर चुके हैं। तो कॉम्बिनेशन दोस्तों देख लो मैंने किस प्रकार से बनाया। इंग्लिश को मैंने कैप्टन किया, वाइस कैप्टन दोस्तों स्मिथ को किया, इंडिया की तरफ से दोस्तों कोहली, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या और भुवनेश्वर को रखा है। और फिर दोस्तों मैंने ऑस्ट्रेलिया के पांचों बॉलर्स को अपनी टीम में रखा है। आप देख सकते हो डेनियल सैम, इधर से हैजलवुड, पैट कमिंस, के रिचर्डसन और जंपा, जो दोस्तों विकेट हम लोग को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यदि दोस्तों आप ऑस्ट्रेलिया को फेवर कर रहे हो और ऑस्ट्रेलिया की टीम दोस्तों सेकेंड बैटिंग करती है तो ये कॉम्बिनेशन दोस्तों आपके लिए मास्टर स्ट्रोक हो सकते हैं, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों आप इसमें देखो मैंने थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई किया है। इसको दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तब भी यूज कर सकते हो, सेकंड बैटिंग करती है तब भी यूज कर सकते हो। इस कॉम्बिनेशन में मैंने थोड़ा सा डिफरेंट क्या ट्राई किया है, आप देखो तो दोस्तों मैंने इंग्लिश को भी ड्रॉप कर दिया और दोस्तों मैंने फिंच को भी ड्रॉप कर दिया है। विकेट कौन ले रहा है दोस्तों, भुवनेश्वर ले रहे हैं और दोस्तों हर्षल पटेल ले रहे हैं। हर्षल पटेल दोस्तों बता दूं काफ़ी बार फिंच को आउट कर चुके हैं आईपीएल में, तो आपके लिए दोस्तों हर्षल पटेल भी इस मैच में गेम चेंजर हो सकते हैं। और एक और चीज़ देखो, मैंने यहाँ पे दोस्तों टिम डेविड को अपने टीम में रखा है। That mean दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का और ज़्यादा विकेट गिर रहा है, तो दोस्तों आपके लिए कम से कम तीन तो इंपॉर्टेंट बॉलर्स आपको रखना पड़ेगा इंडिया की तरफ से। आप यहाँ पे दोस्तों मैक्सवेल सॉरी हर्षल पटेल के जगह दोस्तों चहल को भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। टीम देख लो तो दोस्तों मैंने इंडिया की तरफ से कोहली को रखा है, हार्दिक पांड्या, भुवनेश्वर और हर्षल पटेल। और इधर से दोस्तों मैंने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से Matthew Wade, Smith, Tim David, Maxwell, Daniel Sams, Hazlewood और पैट कमिंस को रखा है, ठीक ना। ये कॉम्बिनेशन का दोस्तों ध्यान रखिए, कॉम्बिनेशन काफ़ी मैंने डिफरेंट बनाया है और काफ़ी सॉलिड कॉम्बिनेशन है। इसमें दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करे तब भी यूज करना और सेकंड बैटिंग करे तब भी आप यूज कर सकते हो, ठीक ना। और कोई चेंज करना हो तो दोस्तों जैसा मैंने बताया यहाँ पे हर्षल पटेल की जगह चहल कर सकते हो। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों इसमें मैंने ऑलराउंडर को ध्यान में रख के बनाया है। ये दोस्तों आप बोल सकते हो ऑलराउंडर बेस्ड कॉम्बिनेशन है। और देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम के पास मैक्सवेल है और इंडिया की टीम के पास दोस्तों हार्दिक पांड्या, और दोनों ही दोस्तों काफ़ी अच्छा बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग भी करते हैं। इसलिए दोस्तों मैक्सवेल आपको स्पिन बॉलिंग करते हुए देखेंगे, हार्दिक पांड्या दोस्तों फास्ट बॉलिंग करते हुए देखेंगे। लेकिन दोस्तों दोनों ही अपने टीम के लिए दोस्तों आज के मैच में बैकबोन है, ठीक ना। तो दोनों पे एक से दो कॉम्बिनेशन तो आप डेफिनेटली ग्रैंड लीग में भी बनाना और स्मॉल लीग में दोस्तों आप कैप्टन वाइस कैप्टन ये दोनों के साथ जा सकते हो। कॉम्बिनेशन दोस्तों देखो मैंने विकेट कीपिंग से हार्दिक पांड्या सॉरी कार्तिक को रखा है, मैथ्यू वेड, बैटिंग सेक्शन से रोहित शर्मा, फिंच, सूर्यकुमार यादव, फिर ऑलराउंडर सेक्शन से मैक्सवेल, हार्दिक पांड्या को रखा है दोस्तों। फिर बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मैंने भुवनेश्वर, हैजलवुड, हर्षल पटेल और जंपा को रखा है दोस्तों। यहाँ पे आपको मैंने राहुल को ड्रॉप किया है। राहुल को क्यों ड्रॉप किया है? क्योंकि देखो राहुल का मैचअप जो है दोस्तों मैक्सवेल के अगेंस्ट बहुत ही खराब है।
तो यदि दोस्तों मैं मैक्सवेल को कैप्टन कर रहा हूँ तो दोस्तों आप उस कॉम्बिनेशन में राहुल को ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों इस टीम में देखो तो आपको एक चीज़ डिफरेंट जानने को मिलेगा। क्या दोस्तों, तो मैंने इधर से विराट कोहली को ड्रॉप किया और इधर से दोस्तों मैंने स्मिथ को ड्रॉप किया है। और ऐसा मैंने क्यों किया है दोस्तों, देखो यदि आप चाहते हो मैक्सवेल बड़ा स्कोर करे, कुछ आपको बैटिंग से भी पॉइंट दे, हार्दिक पांड्या भी दोस्तों आपको कुछ बैटिंग से पॉइंट दे, तो ज़रूरी है कि ये दोनों को ज़्यादा बॉल मिले। और ज़्यादा बॉल दोस्तों कैसे मिलेगा, टॉप ऑर्डर का दोस्तों जल्द से जल्द विकेट गिरेगा। तो ऐसे में दोस्तों मैंने राहुल को ड्रॉप किया है, कोहली को ड्रॉप किया है। इधर से दोस्तों आप देखो तो मैंने इंग्लिश को ड्रॉप किया है, मैंने मैथ्यू वेड को रखा है विकेट कीपिंग सेक्शन से, और दोस्तों मैंने स्मिथ को ड्रॉप किया है। और देखो राहुल को आउट करने के लिए मैक्सवेल काफ़ी अच्छे रहेंगे और that's why दोस्तों मैंने इन्हें कैप्टन भी किया है। और साथ ही साथ दोस्तों स्मिथ को दोस्तों आईपीएल में और इंटरनेशनल क्रिकेट में हार्दिक पांड्या दोस्तों पांच बार आउट कर चुके हैं, रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों हार्दिक पांड्या को यदि आप वीसी कर रहे हो तो आप स्मिथ को ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। तो ऐसे क्या होगा, डबल बेनिफिट होगा। ऐसे दोस्तों ये दोनों के पास ज़्यादा से ज़्यादा बॉल मिल सकता है खेलने के लिए और ज़्यादा दोस्तों ये लोग स्कोर करेंगे और दोस्तों विकेट भी लेंगे। तो दोस्तों यदि आप हेड टू हेड का स्टैट्स देखो तो दोनों का बेहतर रिकॉर्ड जिसके सामने उसी को मैंने इस कॉम्बिनेशन में ड्रॉप किया है। स्टिल दोस्तों आप थोड़ा डिफरेंट जाना चाहते हो तो आप यहाँ को रोहित शर्मा की जगह राहुल को कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिंच के दोस्तों जगह यहाँ पे आप स्मिथ को कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेटर है और इसको दोस्तों आप फर्स्ट बैटिंग करें कोई भी टीम, सेकेंड बैटिंग करे, आप दोस्तों जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन भी मैंने ऑलराउंडर को ही फेवर किया है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन दोस्तों पहले वाला कॉम्बिनेशन से पूरा अपोजिट है। इस वाले कॉम्बिनेशन में मैंने क्या किया है, मैंने दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से इंग्लिश को रखा है, कोहली भी मेरे टीम में, राहुल भी मेरे टीम में। यहाँ पे मैंने क्या किया है दोस्तों, तो रोहित को ड्रॉप कर दिया। और यदि दोस्तों आप रोहित शर्मा को ड्रॉप कर रहे हो तो ऑस्ट्रेलिया के लेफ्ट आर्म बॉलर आपके टीम में होने चाहिए, जो दोस्तों रोहित शर्मा को स्टार्टिंग में आउट कर सकते हैं। That's why दोस्तों इस टीम में मैंने डेनियल सैम को अपने टीम में रखा है। और साथ ही साथ दोस्तों देखो तो मैंने ऑस्ट्रेलिया के तरफ से फिंच को ड्रॉप किया है। तो फिंच को कौन आउट कर सकता है दोस्तों, तो भुवनेश्वर कुमार कर सकते हैं। और भुवनेश्वर कुमार दोस्तों हम लोग के टीम में ऑलरेडी है। इस वाले कॉम्बिनेशन में मैंने थोड़ा सा डिफरेंट किया और ट्राई किया, मैंने दोस्तों हार्दिक को कैप्टन किया है। यदि दोस्तों स्टेट ये इंडिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों आप हार्दिक को कैप्टन करके ये वाला कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो। बीसी दोस्तों आप मैक्सवेल को रखना। और दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ का ध्यान दो, ऑस्ट्रेलिया सॉरी इंडिया का पावर प्ले में विकेट गिर रहा है तो मैंने डेनियल सैम को रखा है। ऑस्ट्रेलिया का दोस्तों पावर प्ले में विकेट गिर रहा है तो मैंने भुवनेश्वर को रखा है। और साथ ही साथ दोस्तों यदि डेथ में भी विकेट गिर रहा है दोस्तों इंडिया का, तो मेरे पास दोस्तों केन रिचर्डसन है जो दोस्तों मेनली डेथ में बॉलिंग कराएंगे। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का डेथ में विकेट गिर रहा है तो दोस्तों मेरे पास बुमराह है जो दोस्तों मेनली डेथ में बॉलिंग कराते हैं, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन को भी दोस्तों आप दोनों में यूज कर सकते हो, फर्स्ट बैटिंग करें या सेकेंड बैटिंग करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
नेक्स्ट जो दोस्तों कॉम्बिनेशन है, यहाँ से दोस्तों आपका डिफरेंट कॉन्सेप्ट शुरू होता है। यहाँ से दोस्तों reverse captain vice captain start होता है। यहाँ पे दोस्तों इस कॉम्बिनेशन में मैंने रोहित को कैप्टन किया तो वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने भुवनेश्वर को किया है। और दोस्तों आप रोहित शर्मा को कैप्टन कर रहे हो तो ऑस्ट्रेलिया के जो भी पावर प्ले में बॉलिंग कराते हैं उनको दोस्तों आपको ड्रॉप करना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे टीम में डेनियल सैम नहीं है, साथ ही साथ दोस्तों इधर से मेरे टीम में हैजलवुड भी नहीं है, साथ ही साथ दोस्तों मैंने पैट कमिंस को भी ड्रॉप किया है। मैं दोस्तों एडम जंपा को अपने टीम में रखा हूँ, मैक्सवेल को अपने टीम में रखा हूँ। मैं दोस्तों ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया का बॉलर नहीं चाह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मेरा सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या है कि रोहित शर्मा आपको 80 प्लस स्कोर करते हैं, तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन हम लोग का सुपर हिट हो सकता है। स्टार्टिंग में दोस्तों राहुल आउट हो जाते हैं, जो दोस्तों मैक्सवेल कर सकते हैं राहुल को आउट, तो दोस्तों कोहली आपके लिए और इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिर दोस्तों मान के चलो कोहली आउट होते हैं, जो दोस्तों जंपा के गेंद पर आउट हो सकते हैं, क्योंकि देखो जंपा कोहली को टी ट्वेंटी में तीन बार आउट कर चुके हैं छः मैच में, तो ऐसा दोस्तों फिर से हो सकता है कोहली आउट हो जाए जंपा के बॉल पे। तो दोस्तों हम लोग के लिए इधर से सूर्य कुमार यादव काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे जो मैच को दोस्तों फिनिश कर सकते हैं। तो रोहित शर्मा कैप्टन और वाइस कैप्टन दोस्तों भुवनेश्वर कुमार काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि देखो भुवनेश्वर को बीसी कर रहे हो तो ऑस्ट्रेलिया के टॉप ऑर्डर को आपको ड्रॉप करना होगा। तो दोस्तों मैंने इंग्लिश को भी ड्रॉप कर दिया है, मैंने दोस्तों फिंच को भी ड्रॉप कर दिया है, जो दोस्तों भुवनेश्वर कुमार आपको विकेट लेंगे पावर प्ले में। तो ये कॉम्बिनेशन को दोस्तों आप इंडिया फर्स्ट बैटिंग करे तब भी यूज़ कर सकते हो। यदि दोस्तों इंडिया की टीम सेकेंड बैटिंग करती है तो यहाँ पे आप एक ही एक चेंज और कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पे टीम डेविड को ड्रॉप करके चहल को अपने टीम में रख सकते हो। अदरवाइज दोस्तों सेम कॉम्बिनेशन के साथ भी जा सकते हो, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो ये कॉम्बिनेशन मैंने ऑस्ट्रेलिया को फेवर किया है। ये भी दोस्तों reverse captain vice captain combination है। इसमें मैंने फिंच को कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन दोस्तों हैजलवुड को किया है। मान के चलो फिंच टॉप ऑर्डर में स्कोर करते, देखो फिंच को बहुत ही कम जनता अपने टीम में रख रही है क्योंकि फिंच का रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा खराब है, लेकिन कौन जानता है दोस्तों कब स्कोर कर दे। तो ग्रैंड लीग में हम लोग ऐसा कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जिसमें दोस्तों आप फिंच को कैप्टन करो और वाइस कैप्टन दोस्तों हैजलवुड को करो। फिंच को कैप्टन कर रहे हो तो इंडिया के टॉप ऑर्डर बॉलर को हटा दो, तो देखो मेरे टीम में भुवनेश्वर कुमार भी नहीं है, बुमराह भी नहीं है। और दोस्तों मैंने बीसी हैजलवुड को कर रहा हूं तो दोस्तों आप देखो मेरे टीम में इधर से ये रोहित को मैंने ड्रॉप कर दिया। आप दोस्तों राहुल को भी ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। और यहाँ पे दोस्तों एक और चीज़ देखो तो मैंने डेनियल सैम को फिर से रख लिया। मान के चलो हैदरवुड डेथ में विकेट लेते हैं, पावर प्ले में विकेट नहीं ले पाते, लेकिन दोस्तों डेनियल सैम तो है ना आपके पास जो दोस्तों रोहित शर्मा को आउट कर सकते हैं, ठीक ना। तो इस कॉम्बिनेशन को भी दोस्तों आप दोनों में फेवर कर सकते हो। ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करे तब भी फेवर करना, सेकेंड बैटिंग करे तब भी आप फेवर कर सकते हो, क्योंकि देखो आपके पास इधर एडम जंपा है। यदि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करते हुए 180 रन का स्कोर करती है और उस मैच में दोस्तों फिंच सेवेंटी प्लस स्कोर करते हैं और सेकेंड इनिंग में दोस्तों जंपा दो विकेट ले लेते हैं, तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन आपका बहुत ही परफेक्ट चला जाएगा, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो ये कॉम्बिनेशन मैंने दोस्तों बुमराह पे बनाया है। यदि दोस्तों आप बुमराह को कैप्टन करना चाहते हो और स्मिथ को दोस्तों वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो कैसे आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो दोस्तों यदि आप बुमराह को कैप्टन कर रहे हो तो दोस्तों ध्यान रखना बुमराह जो है वो आपको मेनली सिक्स ओवर बॉलिंग कराते हुए देखेंगे पावर प्ले के। आपको फर्स्ट ओवर भुवनेश्वर करेंगे, सेकेंड ओवर दोस्तों मे भी बुमराह करने आ जाए, नहीं तो दोस्तों हार्दिक पांड्या इधर आपको मेनली पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं। फिर दोस्तों थर्ड ओवर दोस्तों आपको भुवनेश्वर करेंगे, फिर दोस्तों नेक्स्ट ओवर हार्दिक पांड्या, नहीं तो बुमराह कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों सिक्स ओवर बुमराह करेंगे। ये दोस्तों रोहित शर्मा का मेनली यही कॉम्बिनेशन रहता है। बुमराह को दोस्तों कभी ये फिफ्थ बॉलिंग करवाते हैं, नहीं तो दोस्तों कभी कभी ये सिक्स ओवर बॉलिंग कराते हैं। तो ये दोस्तों फाइनल तो नहीं रहता है, मैच पे डिपेंड करता है। तो बुमराह को यदि आप कैप्टन बना रहे हो तो ऐसे में दोस्तों आपको मिडिल ऑर्डर और जो डेथ में जो भी बैट्समैन होंगे उन्हें अपने टीम से ड्रॉप करना होगा। तो आप देख लो मेरे टीम में दोस्तों, आप इस वाले टीम में टिम डेविड आपको नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि दोस्तों टिम डेविड डेथ में बैटिंग करेंगे और सामने दोस्तों बुमराह रहेंगे। तो ऐसे में दोस्तों आप टिम डेविड को ड्रॉप कर सकते हो। और एक और चीज़ देखो देखो मैंने फिंच को टीम में जरूर रखा है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ फिंच फर्स्ट चार ओवर बैटिंग करे और उसके बाद दोस्तों बुमराह जब बॉलिंग करने आए तो दोस्तों आउट हो जाए। तो ऐसे में दोस्तों फिंच चार ओवर बैटिंग करेंगे तो 20 से 30 रन तो स्कोर कर सकते हैं यदि तेज खेले तो। फिर दोस्तों उसके बाद बुमराह विकेट ले लेते तो बुमराह हम लोग के कैप्टन है और फिंच दोस्तों स्कोर भी करते तो दोस्तों ऑलरेडी हम लोग के टीम में है। और एक और चीज़ देखो, यदि मैं फिंच को टीम में रख रहा हूँ तो दोस्तों मैंने भुवनेश्वर को ड्रॉप कर दिया है। तो ये कॉम्बिनेशन को भी दोस्तों आप यदि ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करे या सेकेंड बैटिंग करे आप यूज कर सकते हो। और ज़्यादा प्रेफर तभी करना है यदि दोस्तों इंडिया की टीम फर्स्ट बॉलिंग करे, ठीक ना। बात कर ले नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों यहाँ से मैं आपको चहल के बेस पे कॉम्बिनेशन बताऊंगा। चहल और जंपा दो दोस्तों मैंने स्पिनर को ध्यान में रख के कॉम्बिनेशन बनाया। यदि दोस्तों आप स्पिनर को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो कैसे आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। एक चीज़ यहाँ ध्यान रखना है, यदि दोस्तों आप चहल को कैप्टन कर रहे हो तो कोशिश करना जब इंडिया की टीम दोस्तों सेकेंड बैटिंग करे ना तो तभी दोस्तों आप चहल को कैप्टन करके टीम में ट्राई करना। यदि दोस्तों इंडिया की टीम दोस्तों फर्स्ट बैटिंग कर रही है तो दोस्तों कैप्टन तो नहीं करना, वीसी आप कर सकते हो। रीजन क्या है दोस्तों, देखो यहाँ पे सिंपल सा रीजन क्या है, यहाँ पे दोस्तों स्पिनर को जो मैक्सिमम विकेट मिलते हैं ना वो दोस्तों सेकेंड इनिंग में मिलते हैं। क्योंकि देखो फर्स्ट इनिंग में यदि दोस्तों इंडिया की टीम 190 प्लस का स्कोर करती है तो दोस्तों कर सकती है इंडिया की टीम, तो दोस्तों ऐसे में क्या होगा, सेकेंड इनिंग में ऑस्ट्रेलिया तो चेस डाउन करने जाएगी ना, और ऐसे में दोस्तों आपको भी मालूम है चहल बहुत चालाक बॉलर है। यदि दोस्तों चहल दो सिक्स पिटा भी जाए तो दोस्तों नेक्स्ट बॉल में ये विकेट ले लेंगे, ये डेफिनेटली दोस्तों विकेट लेंगे ही। तो ऐसे में दोस्तों आप चहल को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो यदि दोस्तों इंडिया की टीम दोस्तों सेकंड बॉलिंग करती है। और एक और चीज़ दोस्तों देखो, इंडिया की टीम दोस्तों फर्स्ट बैटिंग कर रही है तो बड़ा स्कोर करने के लिए इंडिया के दोस्तों टॉप ऑर्डर आपकी टीम में होने चाहिए। रोहित शर्मा, कोहली, राहुल और हार्दिक पांड्या को दोस्तों मैंने इस टीम में कवर किया है। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मैंने मैथ्यू वेड, फिंच और मैक्सवेल ऐसे बैट्समैन जो दोस्तों हार्ड हिटर हो और दोस्तों जो कम बॉल में ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि देखो चेस करना है, चेस तो दोस्तों तेज में ही ना होगा। तो ऐसे में दोस्तों मैंने स्मिथ को ड्रॉप किया। स्टिल दोस्तों आप स्मिथ को ट्राई करना चाहते हो तो पैट कमिंस की जगह कर सकते हो स्मिथ को ट्राई, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन का दोस्तों ध्यान रखिएगा। यदि दोस्तों चहल को आप कैप्टन करना चाहते हो तो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब बात कर ले दोस्तों, यदि आप चहल को कैप्टन नहीं करना चाहते हो, चलो आप जंपा को दोस्तों कैप्टन करना चाहते हो तो कैसे आप कॉम्बिनेशन बनाओगे? तो दोस्तों ध्यान रखना, जंपा को यदि आप कैप्टन कर रहे हो तो सबसे पहले आप क्या करना दोस्तों, आप कोहली को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि देखो कोहली का बहुत ही खराब रिकॉर्ड है जंपा के अगेंस्ट। अगेंस्ट दोस्तों बता दूं कोहली ने स्कोर किया है, लेकिन दोस्तों आउट भी काफ़ी बार हुए वनडे में, टी ट्वेंटी में। और साथ ही साथ दोस्तों देखो आईपीएल में आउट इसलिए नहीं हुई क्योंकि दोस्तों जंपा ने जितना भी मैच खेला आईपीएल में वो कोहली के ही टीम के साथ खेला था आरसीबी के सामने। लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेट में दोस्तों जंपा काफ़ी अच्छा बॉलिंग कराते हैं कोहली के अगेंस्ट। तो आप जंपा को कैप्टन कर रहे हो तो इंडिया के जो मिडिल ऑर्डर में जितने भी बैट्समैन हैं उन्हें दोस्तों आप ड्रॉप कर सकते हो। स्टिल देखो मैंने सूर्यकुमार यादव को ट्राई किया क्योंकि देखो सूर्यकुमार यादव स्पिन को बहुत ही अच्छा खेलते हैं, तो मान के चलो सूर्यकुमार यादव चालीस रन मार देते हैं और उसके बाद दोस्तों जंपा के बॉल पर आउट हो जाते हैं, तो हम लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं है, सूर्यकुमार यादव हम लोग को पॉइंट दे रहे हैं। और जंपा को दोस्तों विकेट मिलेगा तो जंपा दोस्तों हम लोग के कैप्टन है, ठीक ना। तो ये कॉम्बिनेशन को दोस्तों यदि आप जंपा को फेवर करके टीम बना रहे हो तो ये कॉम्बिनेशन के साथ दोस्तों आप डेफिनेटली जा सकते हो, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। और स्टिल दोस्तों मैं फिर से बता रहा हूँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, यदि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम दोस्तों सेकेंड बैटिंग करे तभी दोस्तों आप जंपा को कैप्टन करके ट्राई करना, फर्स्ट बैटिंग करे तो वीसी करके ट्राई करना, ठीक ना। जो चीज़ दोस्तों मैंने आपको चहल वाला में बताया वही चीज़ दोस्तों आपको यहाँ भी फेवर करना है। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं आज के आखिरी अठारह नंबर दोस्तों कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों सबसे पहले तो पूरे मेहनत के लिए दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दो यदि दोस्तों आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी ज़रूर बजाना। आप देख सकते हो दोस्तों आप सभी के लिए कितना ज़्यादा मैंने मेहनत करके सभी चीज़ को एकाएक करके दोस्तों मैंने आपको समझाने का कोशिश की है। आप देख लो दोस्तों तीस मिनट का ऊपर का वीडियो है, तो दोस्तों तीस मिनट का ऊपर का वीडियो दोस्तों एडिट करने के बाद आया है। टोटल दोस्तों इस वीडियो को मुझे दो घंटा लगे बनाने में, दोस्तों मैं दो घंटा लगातार बोला हूँ तब जाके दोस्तों ये परफेक्ट ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन आपके साथ दोस्तों आया है। तो एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करना। और दोस्तों इस वीडियो को जहां तक हो सके वहां तक दोस्तों शेयर करो। क्या होगा ना दोस्तों, जो भी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन जिन्हें खेलने नहीं आता है तो दोस्तों उन्हें काफ़ी आसानी होगी, क्योंकि देखो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको यही मैच में हेल्प नहीं करेगा। आप दोस्तों कोई भी मैच खेलो फ्यूचर में, टी ट्वेंटी का या ओ डी I का या दोस्तों टी टेन का आप खेलते हो, जो भी मैं ग्रैंड लीग का आपको पैटर्न बता रहा हूँ दोस्तों आप सभी मैच में इस ग्रैंड लीग पैटर्न को फॉलो कर सकते हो और दोस्तों आप ग्रैंड लीग विन कर सकते हो, ठीक ना। तो आप कोशिश जरूर करना शेयर करने का। साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि देखो पूरे कॉम्बिनेशन में कहीं भी कोई दोस्तों अपडेट करना होगा टॉस के बाद तो दोस्तों जो मेरा फाइनल और अपडेटेड टीम होगा वो दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा टॉस के बाद, ठीक ना। और एक और चीज़ दोस्तों बता दूं, टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। और एक और चीज़ देखो यहाँ पे दोस्तों मैंने पूरे कॉम्बिनेशन में दोस्तों आप ध्यान दोगे तो मैंने एक डेनियल सैम को कैप्टन वाइस कैप्टन करके कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं बनाया है।
वो दोस्तों मैं टॉस के बाद देखूंगा, यदि दोस्तों पिच रिपोर्ट दिखाएगा कि बहुत ज़्यादा स्विंग करेगा तो ऐसे में दोस्तों आप डेनियल सैम को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक ना। अदरवाइज दोस्तों पिच रिपोर्ट दिखाएगा कि नॉर्मल पिच है, थोड़ा सा स्विंग होगा, उसके बाद दोस्तों बैट्समैन को हेल्प करेगा, तब दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ डेनियल सैम को कोई भी कॉम्बिनेशन में टीम में रख लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है, ठीक ना। और इस वाले कॉम्बिनेशन में देखो दोस्तों, यदि मैंने हर्षल पटेल को कैप्टन किया है और अक्षर पटेल को दोस्तों मैंने वीसी किया है, तो दोस्तों यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना, हर्षल पटेल दोस्तों आपको मेनली 10 से 20 ओवर के बीच में इनका जो मैक्सिमम ओवर होगा वो यहाँ पे कराएंगे। और दोस्तों कोशिश करना है ऑस्ट्रेलिया के ऐसे बल्लेबाज को कम रखना जो दोस्तों 10 से 20 ओवर में बैटिंग करते हैं, ठीक ना। और साथ ही साथ यदि दोस्तों आप अक्षर पटेल को बीसी कर रहे हो तो अक्षर पटेल से दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप बॉलिंग से उम्मीद मत रखना, आपको चाहना है कि आपको अक्षर पटेल 10 से 20 रन बैटिंग से भी करके दे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों इसके लिए आपको हार्दिक पांड्या को ड्रॉप करना होगा। यदि दोस्तों आप हार्दिक पांड्या को ड्रॉप नहीं करते हो तो दोस्तों फिर से ये कॉम्बिनेशन सही नहीं होगा। तो हार्दिक पांड्या को ड्रॉप कर रहे हो तो, तो उस कॉम्बिनेशन में दोस्तों आप अक्षर पटेल को बीसी कर सकते हो और दोस्तों हर्षल पटेल को कैप्टन कर सकते हो। ऐसे तब जब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के जो फिनिशर है उनको आप ड्रॉप कर रहे हैं। जैसे देख लो मैंने टिम डेविड को दोस्तों ड्रॉप कर दिया, मैक्सवेल को दोस्तों मैं ड्रॉप करना चाहता था लेकिन मैंने टीम में इसलिए रख लिया क्योंकि मैक्सवेल आपको बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो that's why दोस्तों मैंने मैक्सवेल को टीम में रखा है। और एक और चीज़ दोस्तों देखो, मैक्सवेल हर्षल पटेल को आईपीएल में बहुत बार खेल चुके हैं। कैसे खेल चुके हैं, दोनों ही दोस्तों सेम ही टीम के, के लिए खेलते हैं, दोनों दोस्तों आरसीबी के लिए खेलते हैं और नेट में दोस्तों काफ़ी प्रैक्टिस भी हुआ है। तो ऐसे में दोस्तों मैक्सवेल को ड्रॉप करना थोड़ा सा रिक्सी हो जाता है, इसलिए दोस्तों मैंने मैक्सवेल को टीम में रखना है। तो दोस्तों यदि आप अक्षर पटेल को वाइस कैप्टन और हर्षल पटेल को कैप्टन करके कोई कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो तो ये कॉम्बिनेशन के साथ दोस्तों आप जा सकते हो, ठीक ना। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ दोस्तों, यदि इस कॉम्बिनेशन में थोड़ा चेंज करना चाहते हो, देखो यदि आप अक्षर पटेल को ड्रॉप करके हार्दिक पांड्या को टीम में रख रहे हो तो आप ऐसा करना, बीसी दोस्तों आप मैक्सवेल को भी कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों बुमराह को भी कर सकते हो। क्योंकि देखो हर्षल पटेल बुमराह यदि फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराते हैं तो डेफिनेटली आपको विकेट देंगे, तो ये थोड़ा आपका डिफरेंट कॉन्सेप्ट हो जाएगा डिफरेंट कॉम्बिनेशन के लिए, ठीक ना। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही मेरे तरफ से दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन रहा। और टॉस के बाद दोस्तों कोई भी चेंजेस होगा, कोई भी अपडेट होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करता रहूँगा, ठीक ना दोस्तों। और धन्यवाद दोस्तों, आप लोग वीडियो को पूरा देखें और आशा करता हूं दोस्तों ये ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन आपको फ्यूचर में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.